इस वीडियो में कैमरा कंपैरिजन करेंगे। हमारे पास है Realme X7 Pro जो कि नया लॉन्च हुआ है और Realme 7 Pro जो कि under twenty thousand best camera phone माना जाता है। तो इन दोनों फ़ोन को कंपेयर करेंगे। आ, बहुत ज़्यादा इन डिटेल तो नहीं, बट इस वीडियो में बहुत ज़्यादा डिटेल में मैंने कंपैरिजन करने की कोशिश की है। कल ही ये फ़ोन आया है और मैं यहाँ पर जो है इन दोनों का कंपैरिजन कर रहा हूँ। इन दोनों फ़ोन्स के लिए अगर कोई एक्सेसरीज ढूंढ रहे हैं, ultra clear screen protector skins जो कि मैंने ऑलरेडी Realme 7 Pro में लगा के रखा है, Realme X7 Pro के लिए वो वीडियो बहुत जल्द आने वाली है, तो link is in the description, आप अभी जाके चेकआउट कर सकते हो। पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले यहाँ पर सॉफ्टवेयर फ्रंट में यहाँ पर दोनों के कैमरा ऐप में क्या जो है डिफरेंस है मैं आपको वो बताना चाहता हूँ। बट एक बात जो है यहाँ पर Realme UI 1.0 चल रहा है मेरे Realme X7 Pro में, जो कि एक फ्लैगशिप device है, और Realme 7 Pro में जो है Realme UI 2.0 चल रहा है विथ Android 11 और वहाँ पर Android 10 चल रहा है। तो डेफिनेटली दोनों के कैमरा ऐप में थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो क्या क्या डिफरेंस है वो पहले चेकआउट कर लेते हैं, फिर मैं यहाँ पर जो है वीडियो सैम्पल्स front कैमरा के, back कैमरा के एंड जो है रियर कैमरा सैम्पल्स और जो रात में भी कुछ सैम्पल्स मैंने लिए हैं नाइट मोड ऑन करके, सारा कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा। पहले नाइट मोड में चलते हैं। दोनों कैमरा के नाइट मोड में बहुत सारे फिल्टर्स देखने के लिए मिलते हैं। जैसा कि आप मान के चलिए यहाँ पर जो है मॉडर्न गोल्ड, फ्लेमिंगो और साइबर पंक, ये सारा कुछ देखने के लिए मिलता है Realme X7 Pro में। अब Realme 7 Pro में एस्ट्रल और डेजल ये दो नए फिल्टर्स ऐड हुए हैं after Realme UI 2.0, but वो बीटा में चल रहा है अभी भी। तो और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो Realme X7 Pro में आपको ट्राइपॉड मोड मिलता है, बट स्टारी मोड देखने के लिए नहीं मिलता है, जो कि Realme 7 Pro में आप देख पा रहे हो कॉर्नर में स्टारी मोड आपको देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर स्टारी मोड नहीं है Realme X7 Pro में। स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग की अगर बात करें तो यहाँ पर Realme X7 Pro में आप only 240 FPS and 120 FPS में जो है वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। वहीं पर Realme 7 Pro में 120 FPS, 240 FPS, 480 FPS and 960 FPS में आप स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। और ये डेफिनेटली जो 960 FPS वाला है ये Realme UI 2.0 के बाद ही देखने के लिए मिल रहा है, तो शायद Realme X7 Pro में भी देखने के लिए मिले। वीडियो रिकॉर्डिंग फ्रंट में अगर जाएंगे तो यहाँ पर फिल्टर्स में कुछ यहाँ पर अलग नहीं है। यहाँ पर तीनों जो है फिल्टर्स आपको देखने के लिए मिलता है। जो एक्स्ट्रा फिल्टर्स आता है एक ब्लू, ग्रीन और रेड वाली, और ये जो AI colour portrait वाली जो फिल्टर है, तो वहाँ पर ये सिमिलर है। एंड front कैमरा में भी वो देखने के लिए मिलता है, तो वहाँ पर भी वो सिमिलर है। अब दोनों फ़ोन के front कैमरा से आप मैक्सिमम 1080p 30 FPS में फुटेज ले पाओगे और दोनों में ओमनीविजन का 32 मेगापिक्सल का सेंसर है, कोई सोनी का सेंसर यूज़ नहीं हुआ है। अब दोनों ही फ़ोन के front and back में बोके मोड वीडियो ले सकते हैं। एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप में हो सकता है। इस सेटिंग को करने के बाद फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक जा सकता है X7 Pro, four K thirty F P S तक जा सकता है मैक्सिमम Realme 7 Pro।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme 7 Pro के front कैमरा से 1080p 30 FPS वाली फुटेज है, यही मैक्सिमम क्वालिटी है, इससे ज़्यादा नहीं जा सकते हैं। वाटरमार्क आपको दिख रहा होगा और पीछे का थोड़ा सा ओवर एक्सपोज इसलिए हो रहा है क्योंकि मैं जो है यहाँ पर शेड के नीचे हूँ। बाकी यहाँ पर जो है एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट है, आप जो है स्टॉक कैमरा से एक्सटर्नल माइक को जो है लगा के जो है वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बाकी अभी यहाँ पर जो है नॉर्मल माइक्रोफोन से ही यहाँ पर जो है फ़ोन के माइक्रोफोन से ही रिकॉर्डिंग हो रही है। तो आप बताना कैसा है। तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme X7 Pro के फ्रंट कैमरा से। यहाँ पर 1080p 30 FPS वाली फुटेज है, इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं कर सकते। आपको वाटरमार्क दिख रहा होगा यहाँ पर। पीछे का थोड़ा सा ओवर एक्सपोज हो रहा है क्योंकि मैं शेड के नीचे हूँ। जैसे मैं यहाँ पर आऊँगा तो आप देखोगे हाँ जो है यहाँ पर सही बन जाता है। तो यहाँ पर एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट है। अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं 1080p 30 FPS में आप एक्सटर्नल माइक लगा के स्टॉक कैमरा से शूट कर सकते हैं। बाकी अभी यहाँ पर एक्सटर्नल माइक नहीं लगाया हुआ है, नॉर्मल जो है फ़ोन के माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग हो रही है। आप बताना कैसा है फुटेज।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme 7 Pro के रियर कैमरा से। यहाँ पर जो है Realme UI 2.0 चल रहा है। ये 1080p 30 FPS वाली फुटेज है और यहाँ पर कोई लैग देखने के लिए नहीं मिल रहा है, बट वहाँ पर 1080p 60 and 4K 30 FPS में लैग देखने के लिए मिलता है। ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme X7 Pro के रियर कैमरा से। ये 1080p 30 FPS वाली फुटेज है। यहाँ पर कोई जो है इशू मुझे नहीं दिखी, कोई लैग वगैरह नहीं है।
तो ये वीडियो तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है 1080p 60 FPS में Realme 7 Pro के रियर कैमरा से और ये बहुत ज़्यादा क्रॉप्ड इन है, 60 FPS है, बट यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियरली जैसे मैं मूव कर रहा हूँ यहाँ पर जो है फ्रेम लैग देखने के लिए मिल रहा है। तो 60 FPS कहीं से भी नहीं मिल रहा है। हालांकि जो अपडेट आया है वहाँ पर 1080p 60 FPS की कोई बात नहीं करी गई है। 4K 30 FPS हमने देखा यहाँ पर लैग हो रहा था और 1080p 60 FPS में अभी भी जो लैग हो रहा है और ये बीटा चल रहा है, डेफिनेटली जो स्टेबल आएगा तो वहाँ पर जो है सही हो जाएगा।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है Realme X7 Pro के रियर कैमरा से। 1080p 60 FPS वाली फुटेज है। यहाँ पर कोई फ्रेम में लैग वगैरह जो है यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिल रहा है। बाकी मैंने 4K सैंपल इंक्लूड इसलिए नहीं किया है क्योंकि यहाँ पर जो है वो फिर टोन डाउन हो जाएगा 180p पे। अब यहाँ पर जो है पोर्ट्रेट मोड से स्टार्ट करते हैं। दोनों का पोर्ट्रेट मोड मुझे बेहतर लगा। ये Realme 7 Pro वाली है एंड then ये वाली जो है Realme X7 Pro वाली है। तो मैंने एट ए सेम टाइम मैंने जो है पोर्ट्रेट इमेजेस क्लिक नहीं कर पाया मैं, उसके लिए माफ़ करना। बट यहाँ पर जो है मुझे स्किन टोन वगैरह एंड जो सब्जेक्ट का सेपरेशन है और जो एज डिटेक्शन है वो दोनों ही फ़ोन के जो है रियर कैमरा से अच्छी देखने के लिए मिल जाती है और मुझे यहाँ पर कोई शिकायत नहीं है। दोनों ही जो है आ, कुछ सिमिलर टाइप का जो है एल्गोरिथम चल रहा है। नेक्स्ट इमेज में आप देखोगे यहाँ पर सिमिलर टाइम पे लिया गया है, डे टाइम इमेजेस है। यहाँ पर थोड़ा सा जो है ओवर सैचुरेटेड मुझे लग रहा है X7 Pro, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं, वहीं पर बहुत ज़्यादा नेचुरल है Realme 7 Pro। Next image की बात करते हैं। यहाँ पर जो है मुझे Realme X7 Pro का जो है इमेज बेटर लगा। हालांकि यहाँ पर भी अगर रेड कलर की जब बात आती है तो असली चेहरा देखने के लिए मिलता है कैमरा का, तो इसलिए मैं टेस्ट कर रहा था। बाकी मुझे दोनों ही सिमिलर लगे। यहाँ पर भी सिमिलर काइंड ऑफ ही देखने के लिए मिल रहा है। थोड़ा सा सैचुरेशन में जो है फ़र्क देखने के लिए मिलेगा, बट वो इतना भी नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड बोल दूँ। अब यहाँ पर जो है असली टक्कर होने वाला है। यहाँ पर आप देखोगे Realme 7 Pro ने बहुत ज़्यादा कमाल किया है। आ, मुझे specially Realme 7 Pro better लगा Realme X7 Pro से। बाकी आप बताना कमेंट में आपको कैसा लगा। फिर मैंने जो है दूसरे एंगल से इस फोटो को क्लिक करने की कोशिश की और यहाँ पर भी जो है बहुत ज़्यादा सिमिलर टाइप ऑफ इमेजेस है, बट फिर भी Realme 7 Pro में जो है जो पीछे का ड्रामेटिक फील है वो मुझे बेटर लगा।
इस वाले इमेज में कलर टोन का डिफरेंस दिख रहा होगा, एक वार्म टोन है Realme X7 Pro में, वहीं पर थोड़ा सा कूलर टोन है Realme 7 Pro में। दोनों ही इमेजेस अच्छी आई है, बहुत ज़्यादा जो है मुझे यहाँ पर डिफरेंस नज़र नहीं आया। यहाँ पर पर्टिकुलरली Realme 7 Pro में जो है ओवर एक्सपोज कर दिया, जो पेटल्स है वहाँ पर ओवर एक्सपोज हो रहा है, वहीं पर Realme X7 Pro ने यहाँ पर अच्छा काम किया है। नेक्स्ट इमेज की बात करते हैं, यहाँ पर भी मुझे जो है Realme X7 Pro better लगा। Realme X7 Pro में जो है एम्पल अमाउंट ऑफ लाइट रहता है, ज़्यादा लाइट कैप्चर करता है, इसी वजह से यहाँ पर जो है X7 Pro का इमेज थोड़ा सा बेटर लगा। यहाँ पर भी सिमिलर टाइप ऑफ, तो बहुत ज़्यादा एल्गोरिदम में जो है फ़र्क नहीं है, खाली जो ISP है दोनों के डिफरेंस है। यहाँ पर एक में 720G है और एक में जो है डायमेंसिटी 1000 प्लस, उसकी वजह से थोड़ा सा डिफरेंस नज़र आ रहा है। नेक्स्ट इमेज की बात करते हैं तो यहाँ पर सिमिलर काइंड ऑफ इमेज है, बट यहाँ पर आप थोड़ा सा कलर टोन में डिफरेंस दिखेगा आपको। यहाँ पर अल्ट्रा वाइड में ये वाला लिया गया है। यहाँ पर देखोगे Realme 7 Pro में जो सब्जेक्ट है वहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा जो है वो लिट अप नहीं हुआ सब्जेक्ट। वहीं पर X7 Pro में जो सब्जेक्ट है वो भी अच्छी तरह से लिट अप हुआ है, आपको दिख रहा होगा सब्जेक्ट, फोरग्राउंड में सब्जेक्ट अच्छी तरह से लिट अप हुआ है और डायनामिक रेंज भी अच्छी है। तो यहाँ पर अल्ट्रा वाइड थोड़ा सा बेटर लगा X7 Pro में। फ्रंट कैमरा की बात करते हैं, 32 मेगापिक्सल का दोनों का सेंसर है ओमनी विजन का। यहाँ पर जो टी शर्ट में डिटेलिंग है और जो कलर टोन है मुझे थोड़ा सा बेटर लगा Realme X7 Pro में। 7 Pro भी कहीं पर पीछे नहीं है, बट अगर शर्ट की डिटेलिंग की बात करेंगे तो X7 Pro मुझे बेटर लग रहा है। पोर्ट्रेट इमेजेस हमने क्लिक करी, पीछे का ओवर एक्सपोज नहीं होता है। आउट ऑफ द बॉक्स जो Realme X7 Pro में अच्छी इमेजेस क्लिक होती है। Realme 7 Pro में पहले जो है पीछे का पोर्ट्रेट मोड में ओवर एक्सपोज होता था, तो वो दिक्कत चली गई है। अब नाइट मोड की बात करते हैं। Realme 7 Pro का जो नाइट मोड है वो ज़्यादा लाइट को कैप्चर करता है और डेफिनेटली यहाँ पर जो है आप देखोगे कॉर्नर्स में देखोगे अच्छी तरह से जो वेल एक्सपोज्ड है। Realme X7 Pro में भी आप देखोगे, आप कॉर्नर में देखोगे इतना ज़्यादा वेल एक्सपोज नहीं है, बट जो लाइट जल रही है उस घर में, पीले वाले घर में, उसको जो अच्छा कंट्रोल किया है Realme 7 Pro से। कल मैंने ट्विटर में डाली थी, एक भाई ने ये जो है पॉइंट आउट किया। इस वाले इमेज में आप देखोगे बहुत जो है अंधेरे में ली गई है, बट अभी भी जो टोटल सीनरी है वेल एक्सपोज्ड है। Realme X7 Pro यहाँ पर जो है अच्छा काम नहीं किया। इस इमेज को देख के मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हुआ। तो यहाँ पर अगर नाइट मोड की बात आती है, मेरे ख्याल से अभी भी Realme 7 Pro किंग बन के बैठा हुआ है। Realme X7 Pro से आज जो मैंने सुबह बहुत सारे जो है ultra wide and normal images click किए हैं और मुझे बहुत ज़्यादा बेटर लगा, अच्छा लगा। पूरा पिक्चर जो है वेल एक्सपोज्ड है, डायनामिक रेंज बेटर लगी मुझे। तो X7 Pro जो है अच्छे पिक्स निकाल सकता है। कल शाम की ये जो पिक है ये मैंने ली है, आप देखोगे पूरा वेल एक्सपोज्ड है। Realme 7 Pro में भी मैं जो है as a daily driver use कर रहा था, अभी X7 Pro use कर रहा हूँ। तो मुझे जब भी टाइम मिलता था तो मैं कुछ जो है इस तरह के इमेजेस मैंने क्लिक किया हुआ है मैंने। और मुझे डेफिनेटली Realme 7 Pro अगर लो लाइट की बात करेंगे, नाइट मोड की बात करेंगे, नॉर्मल इमेजेस की बात करेंगे, ट्रू कलर जो है प्रोड्यूस करता है। ये वाली ट्राईपॉड मोड में मैंने ली थी, बहुत ज़रा बढ़िया निकल के आई, ये स्टार्स भी दिख रहा होगा। तो डेफिनेटली एक अच्छा कैमरा फ़ोन है Realme 7 Pro। वहीं पर एक फ्लैगशिप फ़ोन के साथ जो है अच्छी तरह से टक्कर दे रहा है Realme X7 Pro को। Realme X7 Pro भी अच्छा कैमरा फ़ोन है, कहीं पर भी पीछे नहीं है। आपको कैसा लगा, आपको कौन सा बेस्ट लगा कमेंट बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।